Hello everyone, welcome to my channel Naturence beauty world. कैसे हैं आप सब? आज अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने हूँ वाली हूँ अपनी रियल ब्राइड पे skin care. बट ये skin care कुछ डिफरेंट होगा। अगर आपकी ब्राइड आती है और उसके फेस पर हल्दी होती है और आप मेकअप करते हैं तो वो मेकअप कहीं ना कहीं काला हो जाता है, क्योंकि हल्दी पर अगर आप कुछ भी करते हैं तो थोड़ी देर बाद ग्रे दिखाई देती है। तो आप किस तरीके से skin care करेंगे उससे पहले और आपको क्या करना चाहिए, बिल्कुल डिटेल में वीडियो होने वाला है। सभी कुछ होगा कि आपको मेकअप से पहले क्या करना है और उससे पहले क्या करना है, तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यह है मेरी आज की ब्राइड और मैं इनका करने वाली हूँ एचडी मेकअप लुक। और आज की मेरी तीन ब्राइड और हैं, तो सबसे पहले मैं इन्हीं का मेकअप लुक करूँगी। मॉर्निंग में मैंने एंगेजमेंट मेकअप किया है। सबसे पहले आप इनकी स्किन देख सकते हैं, स्किन पर थोड़ी हल्दी और स्किन पर थोड़ी शाइन नहीं है, तो किस तरीके से आप अपनी ब्राइड के थोड़ी शाइन भी ला सकते हो और आपका हल्दी जो है वो बेस बिल्कुल हट जाए, उस फेस को कैसे क्लीन करना है और मेकअप से पहले क्या लगाना है, तो देखते हैं किस तरीके से करना है। सबसे पहले आप फिंगर टिप पे Cleansing Milk ले लेंगे। Cleansing Milk मैं यूज़ कर रही हूँ VLCC का। यह cleansing milk all skin type के लिए है। स्किन की डर्ट तो हटाएगा हटाएगा, स्किन को ड्राइनेस से भी बचाएगा और स्किन को रफ होने से भी बचाएगा, तो काफ़ी अच्छा है। इससे आपके फेस पे शाइन भी आएगी, धूल मिट्टी भी हट जाएगी और फेस क्लीन भी हो जाएगा। एक टिश्यू ले लेंगे, टिश्यू की हेल्प से अच्छे से क्लीन करेंगे फेस को। बट उससे पहले मैं आपको देती हूँ गुड न्यूज़। जितने भी प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ज़्यादातर गुड वाइब्स के, तो गुड वाइब्स पर चल रही है बहुत ही अच्छी सेल। ये है गेट गॉर्जियस सेल जो कि 18 से 20 मार्च तक है। इसमें अगर आपको कोई भी आप चार प्रोडक्ट सिलेक्ट करते हैं गुड वाइब्स के, तो आपको सिर्फ दो प्रोडक्ट की पेमेंट करनी पड़ेगी, यानी दो के साथ दो फ्री मिलेंगे आपको। और अगर आप और ज़्यादा लेना चाहते हैं डिस्काउंट तो मेरा coupon code इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरा coupon code है GET100, जिससे आपको मिल जाएगा टेन परसेंट और ज़्यादा ऑफ।
तो सभी प्रोडक्ट के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हैं मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स।
यहाँ पर टिश्यू के हेल्प से इस तरीके से फेस को क्लीन करना है आपको, और जो भी कुछ आप करेंगे लाइट लाइट हाथों से करेंगे क्योंकि हमें मेकअप भी करना है। ज़्यादातर स्क्रब करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि हाथ बिल्कुल लाइट हो। ये देख सकते हैं ये गुड वाइब्स का Papaya स्क्रब। मैं Papaya स्क्रब का इस्तेमाल इसीलिए करती हूँ क्योंकि ये गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है और हर स्किन के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। और अपनी फिंगर टिप पे इस तरीके से लेंगे थोड़ा थोड़ा और लाइट हाथ रखेंगे, क्योंकि आपको ध्यान होना चाहिए कि आपको अभी साथ के साथ थोड़ी देर बाद इनका मेकअप भी करना है, तो ऐसा ना हो कि आपकी ब्राइड की स्किन बहुत सेंसिटिव हो और आप हाथों को टाइट टाइट चलाएं, जिससे उनकी स्किन पे थोड़ा रैशेज हो जाए। अगर आप मेकअप करेंगे तो उनको जलन जैसा फील हो। तो इन,
तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए करना है और स्टेप वही करेंगे जो हम अपने फेशियल में करते हैं।
होगा। अगर आपकी ब्राइड के कहीं ज़्यादा हल्दी लगी हुई है तो हल्दी भी हट जाएगी और ब्राइड के फेस पे एक अच्छी सी ग्लो भी आ जाएगा आपके पापया स्क्रब से। तो इसी तरीके से करना और स्क्रब के साथ आप टोनर यूज़ करना चाहें टोनर कर ले, बट ज़्यादा अच्छा है थोड़ा सा पानी का यूज़ करिएगा, हल्के ठंडे पानी का, जिससे उनकी स्किन और ज़्यादा फ्रेश हो जाएगी। और यहाँ पर पपया स्क्रब यूज़ किया है जो कि है गुड वाइब्स का। ये अगर आप ब्लैमिश स्किन पे यूज़ करना चाहते हैं, पिगमेंटेशन स्किन पे यूज़ करना चाहते हैं तो या सावली स्किन आपकी, तब भी आप कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे इससे आपको, क्योंकि पपया हमारी स्किन को ब्राइट करने में मदद करता है, हमारी स्किन की ड्राइनेस को दूर करता है, हमारी डेड सेल्स को रिमूव करता है। अगर आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन है, आपके ब्लैमिश है या आपके एक्ने के निशान है, तो इनको रिमूव करने में भी मदद करता है। तो इस तरीके से हमारा स्क्रब हो गया और फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब ले लेते हैं हम नेक्स्ट जेल। जेल हमारी स्किन को ग्लो भी करेगा और हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का Aloe Vera जेल। यह हमारी स्किन पर सनबर्न होने से बचाता है। अगर आप धूप में जा रहे हैं तो आप इसका डेली इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक्ने को भी कम करता है, स्किन को ग्लोई तो बनाता ही है और स्किन को मॉइस्चराइज करता है। तो अगर आप स्क्रब भी नहीं करना चाहते तो एक बार अपनी ब्राइड की स्किन को फ्रेश करने के लिए आप Aloe Vera जेल ज़रूर करें, जिससे आपकी हल्दी भी रिमूव हो जाएगी और आपकी ब्राइड की स्किन में एक अच्छा सा ग्लो भी आ जाएगा और साथ ही साथ स्किन बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज हो जाएगी। तो ये था गुड वाइब्स का Aloe Vera जेल। सभी प्रोडक्ट के लिंक आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार आप कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि मैम कौन से प्रोडक्ट यूज़ किए हैं और कहाँ से लिए लें हम, तो ज़रूर एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करा कीजिएगा। अगर आप online parlour course सीखना चाहते हैं तो आ सकते हैं मेरे चैनल पर, मैं बिल्कुल डिटेल में सिखाना पसंद करती हूँ और प्रोडक्ट के साथ बताती हूँ और एकदम छोटी छोटी बातें बताती हूँ जिससे आपकी स्किन पे या आपकी ब्राइड की स्किन पे कोई नुकसान ना हो। यहाँ पर एक क्लीन टिश्यू लेंगे और अच्छे से जेल को थोड़ी देर रखने के बाद क्लीन कर देंगे। और आप देख रहे हो जैसे जैसे हमारी ब्राइड का Skin Care होता जाता है जाता है स्किन में एक अच्छा सा ग्लो मिलता जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर मैं लगा रही हूँ पैक। ये पैक काफ़ी अच्छा है, ये गुड वाइब्स का पपया पैक है, जो कि मैं पपया ही ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इस टाइम काफ़ी बेस्ट है ऑल स्किन टाइप के लिए। तो ये गुड वाइब्स का ही है, स्किन को हाइड्रेट करेगा आपकी और जितने भी आपकी स्किन पे दाग धब्बे होते हैं सभी को रिमूव करता है। तो ऐसा मत सोचिएगा कि आप ब्राइड पे ही करें, ऑल स्किन टाइप के लिए काफ़ी बेस्ट है। आप अपने पार्लर में किसी ब्राइड को देना चाहते हैं फेशियल के तौर पे तो भी आप कर सकते हैं, क्लीन अप करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। और अगर आप अपनी ब्राइड को ये सब देते हैं, आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा चार्ज बढ़ा सकते हैं, तो आपकी ब्राइड और ज़्यादा खुश हो जाती है क्योंकि वो थकी हुई होती है वेडिंग के टाइम, तो उसको रिलैक्स मिलता है ये सब चीज़ें करने से। आप चाहे आधे घंटा पहले बुला लीजिएगा और ये सब करिएगा तो उनके फेस से हल्दी भी रिमूव हो जाती है, स्किन हाइड्रेट भी हो जाती है, स्किन में एक अच्छा सा ग्लो भी आता है और आपकी ब्राइड जो है वो रिलैक्स भी हो जाती है। और तो और जो ब्राइड होते हैं वो खुश भी हो जाएगी कि इतनी Skin Care हमें साथ के साथ मिल रही है।
और ये देख सकते हो मैंने आइज़ पर भी रख दिया था रोज़ वाटर में डिप करके कॉटन, तो आप भी ज़रूर रखिएगा ताकि आइज़ भी थकी थकी ना लगे और आपकी ब्राइड को रिलैक्स भी मिले। और पैक को उतारते वक्त ध्यान रखिएगा कि पैक थोड़ा सा पहले गीला कर लें, डायरेक्ट ऐसे ही सूखा हुआ पैक ना उतारें। गीला कर करने के बाद ही टिश्यू की हेल्प से इस तरीके से क्लीन कर देंगे। और अब हम अपनी Makeup से पहले की Skin Care करेंगे तो आप अच्छे से फेस को एक बार वॉश कर लीजिएगा ताकि स्क्रब के दाने या कुछ भी आपके फेस पर ना लगा हो। तो मैं अपनी ब्राइड का फेस अच्छे से वॉश करवा लूँगी और उसके बाद शुरू करूँगी कि आपको Makeup से पहले क्या लगाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप ले लेंगे टोनर। आप चाहते हैं इसमें तीन टोनर आपको मिल जाएंगे, गुड वाइब्स का ग्लो टोनर, गुड वाइब्स का लिक्वराइज ब्राइटनिंग टोनर और ऑयली स्किन के लिए गुड वाइब्स का Green Tea Toner. तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का लिक्वराइज ब्राइटनिंग टोनर। यह हमारी स्किन कॉम्प्लेक्शन को तो ब्राइट करता करता है, पोर्स को छोटा करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है। और हम नेक्स्ट ले लेते हैं हम सीरम। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का Rose Hip सीरम। सीरम हमारी स्किन के लिए क्यों ज़रूरी है? मौसम चेंज हो रहा है, इस टाइम स्किन रूखी रूखी सी है, तो अगर आप ऐसे ही Makeup करेंगे आपकी ब्राइड की स्किन कहीं ना कहीं रूखी होगी, तो इससे आपको Makeup में बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी। Makeup या तो फट जाएगा आपका, आप जो बेस बनाते हैं वो फट जाएगा जगह जगह से, या पैची हो जाएगा। तो इस वक्त आप ज़रूर यूज़ करिएगा, ये ऑल स्किन टाइप के लिए काफ़ी बेस्ट है। और सीरम हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा देर मॉइस्चराइज़ करते हैं, या हमारी डीप लेवल पे जाके वर्क करते हैं, जिससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइम तक मॉइस्चराइज रहती है और आपकी डल स्किन को भी ठीक करते हैं। तो सीरम इसीलिए ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद ले लेंगे मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र मैं यहाँ पलम का लगा रही हूँ और बहुत कम क्वांटिटी में लेंगे और पूरे फेस पर फिंगर टिप की हेल्प से इस तरीके से कर देंगे। हर चीज़ आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मॉइस्चराइज़र भी उसी तरीके से ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप क्वान्टिटी मौसम के अनुसार लेंगे और इसके बाद इस तरीके से लगा देंगे इसको। नेक्स्ट लगाएंगे हम अपना लिप बाम। यहाँ पर मैं ले रही हूँ निविया का लिप बाम। लॉन्ग लास्टिंग है और आपके लिप्स को मॉइस्चराइज करेगा। अगर आपकी ब्राइड के लिप्स कहीं ना कहीं फटे हैं तो आप पहले स्क्रब कर लीजिएगा और उसके बाद लिप्स पे लिप बाम ज़रूर लगाइएगा। जब तक लिपस्टिक की बारी आती है तो आपकी ब्राइड के लिप्स काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट हो जाते हैं और काफ़ी देर तक मॉइस्चराइज भी रहते हैं लिप बाम से। उसके बाद आ जाता है हमारा प्राइमर। यहाँ पर प्राइमर हम यूज़ करेंगे Glam21 का एच डी प्राइमर, क्योंकि मैं यहाँ पर एच डी Makeup यूज़ करने वाली हूँ। प्राइमर हमारी स्किन के जो ओपन पोर्स होते हैं उनको बहुत मिनिमाइज़ कर देता है, स्किन में एक बहुत अच्छा सा ग्लो लाता है, हमारे Makeup को लॉन्ग लास्टिंग बना, स्किन को सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ करता है और हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट लुक देता है। ऑल स्किन टाइप के लिए होता है और काफ़ी लाइट वेट है यह। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का Strawberry बॉडी लोशन। आपको इसमें काफ़ी अलग अलग फ्लेवर में मिल जाते हैं। ये अगर आप ब्राइटनिंग के लिए चाहते हो, फेयरनेस के लिए चाहते हो, आपकी स्किन बहुत स्मूथ हो जाए, ग्लो हो जाए, तो अलग अलग आपको मिल जाते हैं। और आप देखेंगे मेरी ब्राइड के हाथ में कितना ग्लो आ जाएगा इससे भी। आप अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी लेना चाहते हैं तो इसे ईजीली ले सकते हैं, अपनी बॉडी पर ईजीली लगा सकते हैं। काफ़ी स्मूथ है, आपकी स्किन को ब्राइट तो करते करते हैं, साथ में स्मूथ और सॉफ्ट भी बनाते हैं। तो आप इस तरीके से इनका यूज़ कर सकते हैं। और आपको मेरा ब्राइड की Skin Care करने का तरीका पसंद आया, आपको पता चला कि हल्दी किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं एक Skin Care के ही जरिए, तो ये भी आप करके देखिएगा। आप बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कैसा लगा मेरा ये वीडियो, और आप तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा मेरा ये वीडियो। और
अगर आप और कुछ जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और देख सकते हैं मेरी ब्राइड के हाथों पे कितना अच्छा ग्लो आ गया है इस बॉडी लोशन से। और आप अगर इनका मेकअप लुक देखना चाहते हैं, यहाँ पर पहले स्किन देख लीजिएगा, मेरी ब्राइड की स्किन कितनी अच्छी लग रही है। और अब मैं स्टार्ट करूँगी का मेकअप। मैं करने वाली हूँ इनको एच डी मेकअप लुक, जो कि मैं यूज़ करूँगी पैक के प्रोडक्ट। और देख सकते हैं रेडी होने के बाद मेरी ब्राइड कितनी सुंदर लग रही थी। आपको मेरा मेकअप करने का तरीका पसंद आता है, मेरा वीडियो पसंद आते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लगे, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।